नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे Subacute Ruminal Acidosis के बारे में जो रिसेंटली Tamil Nadu में रिपोर्ट हुआ था। देखिए, Tamil Nadu में लास्ट मंथ सेलिब्रेट हुआ था Maattu Pongal festival. Maattu Pongal festival Tamil Nadu जनता के लिए एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। उस दिन घर में राइस एंड अदर स्वीट्स वगैरह बनते हैं, वो भी एक्सेसिव क्वांटिटी में। और जितने घर में डोमेस्टिक एनिमल्स पालते हैं like cows, bulls, goats, sheep etcetera, इन्हें भी ये खाना खिलाते हैं, वो भी एक्सेसिव क्वांटिटी में। अब होता क्या ना दोस्तों, इतना खाना खाने से ये जो डोमेस्टिक एनिमल्स को हो जाता है सारा सारा बेसिकली Subacute Ruminal Acidosis होता है और इसकी वजह से एनिमल्स जो है एक्सट्रीमली सिक हो जाते हैं। अगर ये इमीडिएटली ट्रीट नहीं करेंगे तो ये मर भी सकते हैं। तो आज इस वीडियो में Subacute Ruminal Acidosis के बारे में और Maattu Pongal festival के बारे में हम इन डिटेल डिस्कस करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, Pongal और Thai Pongal के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। Pongal एक मल्टी डे हार्वेस्ट फेस्टिवल है of the South Indian Tamil community. देखिए, तमिल कम्युनिटी जितने भी स्टेट्स में रहते हैं उन सबका एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल आप बोल सकते हो Pongal. Pongal को Thai Pongal भी बोलते हैं क्योंकि ये तमिल सोलर कैलेंडर का मंथ ताई में ऑब्जर्व किया जाता है। ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से ये जनवरी 14 को पड़ता है, राइट। देखिए, Pongal is one of the important festival celebrated by Tamil people in Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Telangana, Puducherry etcetera. Even Sri Lanka में भी तमिल पीपल का एक मेजर तमिल फेस्टिवल है Pongal, राइट। अब देखिए, ये फेस्टिवल डेडिकेट किया जाता है सन गॉड सूर्या को एंड मकर संक्रांति से आप रिलेट कर सकते हो, उसी टाइम पे Pongal भी मनाया जाता है। अब देखिए, थ्रू आउट इंडिया में ये जो हार्वेस्ट फेस्टिवल का अलग-अलग नाम है, ये बात भी आपको पता होगा। मकर संक्रांति के टाइम पर जितने भी फेस्टिवल्स मनाया जाता है वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए, 3 days of Pongal festival are Bhogi Pongal, Surya Pongal and Maattu Pongal. तो 3 दिन होता है Pongal फेस्टिवल, तीनों दिन अलग-अलग नाम से जाना जाता है, Bhogi Pongal, Surya Pongal and Maattu Pongal. And some Tamil celebrate a fourth day of Pongal also, जिसे कानुम Pongal बोलते हैं। अब दोस्तों Subacute Ruminal Acidosis के बारे में सबसे पहले रूमिनल या फिर रूमिनेंट एनिमल्स मतलब क्या होता है। देखिए, इन्हें हिंदी में जुगाली करने वाले जानवर बोलते हैं। कुछ जानवर क्या करते हैं, खाना एक साथ खा लेते हैं। एक साथ खाने के बाद थोड़ी देर के बाद वो ये जो खाना है पेट से वापस मुंह में लेके आते हैं, फिर चबा के खाते हैं। इस तरह करने वाले जानवरों को रूमिनेंट एनिमल्स या फिर जुगाली करने वाले जानवर बोलते हैं। तो इसका एग्जाम्पल है cow, bull, sheep etcetera etcetera, ठीक है। देखिए, Subacute Ruminal Acidosis का मेजर रीजन आप बोल सकते हो शुगरी फूड्स। ज़्यादा स्वीट खाने से ये कंडीशन होता है। देखिए क्या होता है दोस्तों, ज़्यादा स्वीट खाने से sweet will reach the cow stomach and get fermented in an abnormal way. अब ये फर्मेंटेशन मतलब क्या होता है? देखिए, फर्मेंटेशन मतलब breaking down of sugar molecules into simpler compounds. Sugar molecules जब ब्रेक डाउन होता है छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स में, वो भी कुछ एंजाइम्स की सहायता से। इसे आप फर्मेंटेशन बोल सकते हो। जब ये फर्मेंटेशन कुछ अलग तरीके से होता है ना एक काउ के स्टमक के अंदर, तो होता है Subacute Ruminal Acidosis. इसे ये जो काउ की तबीयत जो है बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है, अगर ट्रीट नहीं करेगा तो इनका डेथ भी हो सकता है, ठीक है। तो इसे या फिर इस कंडीशन को Subacute Ruminal Acidosis बोलते हैं। और एक प्रॉब्लम यह है दोस्तों, जब ज़्यादा शुगरी आइटम्स स्टमक पर पहुंचते हैं ना तो ज़्यादा एसिड भी प्रोड्यूस होता है। अब ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस होने से भी प्रॉब्लम हो सकता है। देखिए आप सबको पता ही होगा, ह्यूमन बींग्स का हो या फिर कोई एनिमल्स का हो, स्टोमक के अंदर स्मॉलर अमाउंट्स ऑफ एसिड भी प्रोड्यूस होता है। किसके लिए? ये डाइजेशन में हेल्प करते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ह्यूमन बींग्स के स्टोमक में कौन सा एसिड प्रोड्यूस होता है। तो ये कंडीशन होने से क्या किया जा सकता है? It is advised people to feed the animals with hay and अगदी कीरे। है मतलब सूखी घास जो होता है, अगदी कीरे भी एक टाइप का पत्ता है जिसे कहीं सब्जी भी बनते हैं, तो ये भी खिलाने से एनिमल को थोड़ा बहुत रिलीफ मिल सकता है। अब दोस्तों, अब ये Tamil Nadu से रिपोर्ट हुआ ना, ये फेस्टिवल रिलेटेड रूमिनल एसिडोसिस है। इसका रीज़न मैंने पहले आपको बता दिया, माटू Pongal के दिन घर में जितने स्वीट बनता है वो गायों को बकरियों को खिलाते हैं। अब बेचारे ये जानवर जो है जितना खाना मिल जाएगा वो खाते रहेगा, इन्हें थोड़ी पता है ये खाने से प्रॉब्लम हो जाएगा। तो केवल ओनर ही नहीं खिलाते हैं, जितने लोग घर पे आते हैं ना वो भी खिलाते हैं। ये एक टाइप का ऑफरिंग बन जाता है, मतलब गायों को स्वीट खिलाने से लोगों को पुण्य मिलता है करके एक बिलीफ भी है। अब दोस्तों Tamil Nadu से जो रिपोर्ट हो रहा है ये फेस्टिवल रिलेटेड रूमिनल एसिडोसिस है। इसका रीजन क्या है मैंने आपको पहले ही बता दिया। माटू Pongal के दिन हर घर में स्वीट बनता है। अगर घर में कोई पालतू जानवर है इन्हें ये खिला देते हैं। अब बेचारे गाय भैंस ये खा लेगा क्योंकि इन्हें थोड़ी पता है इन्हें ये खाने से रूमिनल एसिडोसिस हो जाएगा करके, है कि नहीं। इसके अलावा लोग क्या करते हैं, जितने गलियों में घूमते हैं ना, Cows, bulls, goats, sheep etcetera, इन्हें भी खिला देते हैं। अब ये सब खाने से इन सबको हो जाता है क्या, रूमिनल एसिडोसिस। अब देखिए दोस्तों रूमिनल एसिडोसिस से क्या-क्या होता है ये थोड़ा इन डिटेल हम डिस्कस करते हैं। देखिए आप सबको पता होगा पेट के अंदर काफ़ी सारे माइक्रोब्स रिजाइड करते हैं, like protozoa, bacteria and other microbial organisms. ये बेसिकली हर एक कैटल को hay, grass and other feed वगैरह डाइजेस्ट करने में मदद करता है और टेस्टी मिल्क प्रोड्यूस करने में भी एनेबल करता है। आप देखिए स्टोमक के अंदर ये माइक्रोब्स की प्रेजेंस जो है बहुत ज़रूरी है, ये समझ लीजिएगा। अब ये रूमिनल एसिडोसिस की वजह से ये माइक्रोब्स जो है मर जाते हैं तो प्रॉब्लम होगा। तो दोस्तों क्या किया जा सकता है, एक ही चीज़ किया जा सकता है दोस्तों, इन्हें स्वीट्स कम खिलाओ and a lot of paddy straw और ग्रीन फोडर खिलाओ। ज़्यादा फोडर खाने से इनका डाइजेशन भी ठीक हो जाएगा, मिल्क यील्ड भी अच्छा हो जाएगा। देखिए fodder items millions of microbes को सपोर्ट करते हैं एंड माइक्रोब्स ज़्यादा होने से क्या होगा, स्टोमक का जो हेल्थ है वो भी बहुत अच्छी तरह मेंटेन होगा एंड ऑब्वियसली ये good stomach is essential for good health.
और लोगों से ये एडवाइस है, कभी भी लेफ्ट ओवर फूड जो है ये गायों को मत खिलाओ। देखिए जब भी कोई फंक्शन और मैरिजेस होता है तो लोग क्या करते हैं, जितने लेफ्ट ओवर फूड है ये गाय बकरियों को खिलाते हैं, ये खाने से भी इन्हें ये सेम प्रॉब्लम हो जाता है। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा Subacute Ruminal Acidosis के बारे में। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.